जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आपको पता होगा फाइनेंशियल ईयर 22-23 असेसमेंट ईयर 23-24 की income tax की रिटर्न भरी जानी स्टार्ट हो चुकी है। आईटीआर एक से लेकर के पाँच तक के फॉर्म आ गए हैं। तो दोस्तों आईटीआर भरने से पहले आपको फॉर्म 26 एस चेक करना पड़ता है और AIS और टीआईएस चेक करना पड़ता है। फॉर्म 26 एस दोस्तों ई फाइल पर जाएंगे, income tax return पर जाएंगे और व्यू फॉर्म 26 एस पर जाकर आप फॉर्म 26 एस चेक कर सकते हैं। लेकिन जो AIS था दोस्तों, annual information statement, वो पहले आपको यहाँ पे सर्विसेज के अंदर जाकर के यहाँ पे आपको मिलता था। अब आपने गौर किया होगा दोस्तों, यहाँ पे annual information statement आपकी नहीं आ रही है, तो घबराने की बात नहीं है दोस्तों। इन्होंने AIS का ये देखिए अलग से कॉलम दे दिया है, ऊपर अलग से एक हेडिंग दे दी है, अलग से एक मेनू दे दिया है, जिसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये बोलेगा कि आपको एक न्यू वेबसाइट पर हम लेके जाने वाले हैं। तो जैसे हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस के साथ में AIS पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों पहले फाइनेंशियल ईयर अगला आता था तेईस चौबीस, अब ऑटोमेटिकली बाईस तेईस आ रहा है, तो हमें कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद में TIS पर क्लिक करना है। बाकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपकी एज it is same यहाँ पे बोलती रहेगी, आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपका सेविंग का ब्याज, आपका एफडी का ब्याज, आपकी बिजनेस की रिसीट, मिसलेनियस पेमेंट, दोस्तों मोस्ट ऑफ the cases में क्रेडिट कार्ड की पेमेंट होती है, या आपने कोई फॉरेन रेमिटेंस किया, इंडिया से बाहर कोई पैसा भेजा तो वो होती है। परचेज ऑफ टर्म डिपॉजिट है, एफडी है, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपकी यहाँ पे बोल जाती है, क्योंकि आपको पता है income tax डिपार्टमेंट ने काफ़ी सारा अपडेट है जो किया है। तो आपको भी दोस्तों A I S A I S देखने में परेशानी हो रही थी तो आप इस वीडियो की सहायता से उसे भी दूर कर सकते हैं। ये देखिए TIS है और ये आपका AIS है, तो दोनों ही दोनों दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सिर्फ चेंज इतना सा हुआ है कि आपको यहाँ पे AIS का अलग से मीनू है वो देखना पड़ेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और भी इस तरह के कंटेंट के लिए आप हमें फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।